करीब देड़ साल पहले किड्नाबिंग के मामले को अंजाम देने वाले दो आरोपी अब भी फरार है नागपुर कोट ने इस मामले पर 14 अक्टूबर को याचिका जारी करते हुए आरोपियों को बुध्वार कोट में हाजर रहने के आदेश दिये लेकिन आरोपी कोट में हाजर नहीं हुए फरार आरोपियों के नाम डेलसन चोग चावनी निवासी अभिशेक सीह और फ्रेंस कॉलिनी निवासी अंकित पाली है जिनके खिलाव धरम पेट निवासी गौरवदानी ने सदर पुलिस्टेशन में कई धाराओ के तहट शिकायत दस कराई थी बतादेश शहर के सदर इलाके में गौरवदानी और उनके छोटे बेटे को चाकू की नौक पर डरा कर और उन्हें जान से मारने की धमकी देके 20 लाक रुपे फिरोती की मांगी थी साथ ही पिता को मार पिट कर उनके पास से करीब 9 से 11 रुपे चीन लिये थे इस मामले के कुछ दिनों बाद ही आरोपियों ने पिडित से करीब 2,80,000 रुपे वसुल किये यह दोनों आरोपि दिखाई देने पर क्राईम ब्रांच ने नागरिकों को अपील की है कि जानकारी थे